Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और आज हम करेंगे quick unboxing and quick review एक नए फोन का जो है Xiaomi की तरफ से और इसका नाम है Redmi Note 9। ये फोन शुरुआत होता है तकरीबन 12,000 से और इस फोन में आपको MediaTek का नया G85 processor मिल जाता है। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस फोन का हम गिव अवे भी कर रहे हैं, तो ये सुंदर लुकिंग फोन आपको मिल सकता है अगर आप वीडियो लाइक करते हैं और वीडियो के कमेंट सेक्शन में इस फोन के बारे में जो भी आपके व्यूज हैं वो बताते हैं कि भाई इसमें आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा। जो आपको अच्छा लगता है वो आप लिखो और लिखो जरूर और पार्टिसिपेट जरूर करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं Unboxing के साथ। तो दोस्तों ये है Redmi Note 9 का बॉक्स जो कि कुछ इस तरह का है। आप देख सकते हैं फ्रंट में डिवाइस की फोटो बनी हुई है और एक और कलर आपको देखने को मिल रहा है, तो आपको ये इस कलर में मिलेगा और इसका एक रेड कलर भी आने वाला है Amazon Prime के सेल में, तो वो आप खरीद सकते हैं अगर आप चाहें तो, वो लिमिटेड एडिशन जैसा होगा। बॉक्स को खोलते ही सबसे पहले आपको मिलता है फ़ोन जो कि कुछ इस तरह का दिखता है। बैक साइड से ये फ़ोन काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, लुक एंड फील में डिफरेंट लगता है और इसकी जो फिनिशिंग है वो भी अच्छी है। हालांकि ये पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बैक है, इसके बारे में आगे और बात करूंगा। फ्रंट का डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है और कलरफुल है और ये एक I P S L C D display है जो कि एफ एच डी डिस्प्ले है। जैसे ही फर्दर बॉक्स में जाएंगे तो आपको एक केस मिलेगा जो कि आप देख सकते हैं एक सिलिकॉन केस मिलता है जो कि ठीक ठाक क्वालिटी का है। फिर आपको मिलता है एक यूजर मैनुअल जिसमें सार वैल्यूज वगैरह लिखी गई हैं। इसके बाद आपको मिलता है सिम इजेक्शन टूल। इसके बाद आपको मिलती है इसकी USB 2.0 to USB C cable और फिर मिलता है चार्जर जो कि सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल है इस बॉक्स के अंदर, लेकिन इसके बारे में क्लैरिफिकेशन Xiaomi ने दे दी है। ये एक साढ़े बाईस वॉट का चार्जर है जो कि आपको मिलता है और ये फोन को साढ़े बाईस वॉट पे चार्ज कर देगा, लेकिन उसके लिए एक ओटी अपडेट आएगा जो कि इस फोन पे आएगा Xiaomi की तरफ से। फिलहाल ये 18 वॉट पे कैप्ड है, तो ये चीज यहाँ पे बताई है, उन्होंने क्लैरिफाई किया है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं इसके रिव्यू को और सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा इसके लुक एंड फील और बिल्ड क्वालिटी के बारे में। लुक एंड फील में ये काफी अट्रैक्टिव है, बिल्कुल फ्रेश लुक है इसकी। इसमें एक ऑरा बैलेंस डिजाइन आपको देखने को मिलता है और इसका जो कलर प्रोफाइल है पीछे की तरफ, ऊपर की तरफ हल्का सा लाइट शेड मिलता है, नीचे की तरफ वो थोड़ा सा ब्लू होता हुआ थोड़ा और अलग कलर ले लेता है, जो कि लुक एंड फील में इस फोन को काफी अट्रैक्टिव बना देता है। अगर हम बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पे लोग कहेंगे कि जी पुराना वर्जन जो है Redmi Note 8 का, उसमें आपको ग्लास बैक वगैरह मिलता था, यहाँ पे आपको पॉलीकार्बोनेट मिल रहा है। तो मैं मानता हूं उस बात को कि glass back is always more preferred, but again इस प्राइस पॉइंट पे जिस पे ये लॉन्च हुआ है फोन 12,000 में, कोई भी इवन Realme भी ग्लास बैक नहीं दे रहा है, तो वो कंपैरिजन करना फिलहाल सही नहीं होगा। लेकिन हाँ, इसमें ग्लास बैक होता तो और अच्छा रहता, लेकिन फिनिशिंग इसकी काफी प्रीमियम है। अगर आप इस फोन को हाथ में होल्ड करोगे तो ये बिल्कुल प्रीमियम फील होता है आपको। फिनिशिंग अच्छी है, quality of paint job is very nice and phone काफी थिन फील होता है क्योंकि इसमें बिल्कुल राउंडेड एजेस आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे थिकनेस के मामले में मुझे लगता है कि बहुत अच्छा काम किया है। बड़ी बैटरी भी दी है, फोन को थिन भी बनाया है, लेकिन साथ ही साथ मैं कहूंगा कि वेट 200 ग्राम के आसपास है। थोड़े दिनों में आपको आदत पड़ जाएगी and you can use it, that is what I would say. अब बात करें यहाँ पे डिस्प्ले की, तो इस फोन के अंदर डिस्प्ले बहुत अच्छा दिया है Xiaomi ने, क्योंकि ये फोन IPS LCD display के साथ आता है जो कि फुल एचडी क्लैरिटी के साथ है। इसमें आपको बढ़िया रेजोल्यूशन तो मिल जाता है, साथ ही साथ ब्राइटनेस भी अच्छी मिल जाती है। 300 लक्स की ब्राइटनेस है।
इंडोर में आप आराम से डिस्प्ले को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। डिस्प्ले के जो व्यूइंग एंगल्स हैं वो भी अच्छे हैं। अगर आप किसी भी एंगल से डिस्प्ले को देखेंगे तो आपको कलर्स दिखेंगे। आउटडोर के हिसाब से इन्होंने एक और सनलाइट मोड दिया है, अगर उसको आप अनेबल कर लेते हैं तो सनलाइट में और भी ज़्यादा विजिबल हो जाता है, तो ब्राइटनेस और पंप अप हो जाती है। अदरवाइज भी अगर आप कोई वीडियो देखेंगे इंडोर में तो आपको आराम से साफ दिखेगा, बढ़िया दिखेगा। और आउटडोर में भी आप डिस्प्ले को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, फोन को यूज भी कर सकते हैं और वीडियो वगैरह भी आराम से देख सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करूं तो यहां पे आपको फुल साइज कनेक्टिविटी मिल जाती है। बॉटम पे आपको यूएसबी सी पोर्ट मिल जाता है, हेडफोन जैक भी मिलता है, लाउड स्पीकर सिंगल दिया है लेकिन वो कंफर्टेबली लाउड है फॉर this price point वाला फोन। एक और चीज जो कि एक्स्ट्रा देता है Xiaomi वो है IR blaster. IR blaster मिलता है Xiaomi के ऑलमोस्ट हर फोन के अंदर, जो बाकी लोग नहीं देते हैं और कुछ लोग ये IR blaster use करते हैं। दोस्तों हार्डवेयर की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको MediaTek का Helio G85 processor मिल जाता है जो कि गेमिंग के लिए काफी अच्छे से बनाया गया है। और यहाँ पे आपको इंटेलिजेंट प्रेडिक्शन मिलता है जिसके थ्रू वाईफाई और LTE दोनों मिलकर काम करते हैं ताकि आपको एक लैग फ्री कनेक्शन मिले। साथ ही साथ यहाँ पे आर्म माली G52 GPU इस प्रोसेसर के अंदर वन गीगाहर्ट्ज तक क्लॉक्ड है ताकि आपको एक बेहतर गेमिंग परफॉर्मेंस मिले इस फोन पे। ये प्रोसेसर का AnTuTu score बढ़िया आ जाता है। साथ साथ अगर आप PUBG के गेम प्लेबैक की बात करेंगे, स्मूथ एंड अल्ट्रा पे PUBG बहुत ही बढ़िया चलता है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आती है, आप आराम से PUBG खेल सकते हैं। बाकी गेम प्लेबैक आपके सामने है। दोस्तों कैमरा सेटअप की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है बैक साइड पे, जिसमें आपको प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का मिलता है। उसके बाद सेकेंडरी कैमरा जो है आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है। एक और कैमरा मिलता है 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी मिलता है। और जो कैमरा के रिजल्ट्स हैं वो काफी बढ़िया हैं। आप डे लाइट की फोटोज देख सकते हैं, इंडोर फोटोज देख सकते हैं, सभी फोटोज के अंदर कलर्स और क्लैरिटी बिल्कुल टू the point है। और ओवरऑल मैं कह सकता हूं कि कैमरा अच्छा परफॉर्म कर रहा है रियर में। और सारे इंपॉर्टेंट कैमरा मोड जैसे कि नाइट मोड या फिर स्लो मोशन वीडियो या फिर पोर्ट्रेट सेल्फी, ये सब चीजें आपको यहाँ पे इस फोन में मिल जाती हैं। और सारे कैमरा मोड्स के साथ आपको रेजोल्यूशन भी अच्छा मिल जाता है। आप फुल एचडी की वीडियो बना सकते हैं और वीडियो की स्टेबिलिटी आप खुद देख लीजिए। Front camera and rear camera दोनों फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 FPS पे। फ्रंट कैमरा यहाँ पे आपको 13 मेगापिक्सल का मिल जाता है और उसकी जो इंडोर सेल्फी है और आउटडोर सेल्फी है दोनों आपके सामने है, आप खुद देख सकते हैं। दोनों ही सेल्फी अच्छी आ गई हैं। इंडोर वाली सेल्फी थोड़ी नॉइस है लेकिन आउटडोर वाली सेल्फी बहुत ही अच्छी है। अगर आप जूम इन करेंगे तो काफी अच्छी डिटेल्स आपको देखने को मिलती है। फाइनली कंक्लूजन में कहूं तो मैं कह सकता हूं कि बारह हजार रुपए के अंदर इस फोन के अंदर जो आपको अच्छी बातें मिल रही है वो है इसका परफॉर्मेंस, वो है इसका डिस्प्ले, वो है इसकी लुक एंड फील जो कि मुझे काफी अट्रैक्टिव लगी है।
ऐसी लुक एंड फील आपको और किसी फ़ोन में फिलहाल तो नहीं मिल रही है। अब देखा जाए तो कमियां हर फ़ोन में होती हैं और इस फ़ोन में भी कुछ कमियां हैं, लेकिन अगेन इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये फ़ोन मैं रिकमेंड आपको कर सकता हूं। जहां तक बात रही सॉफ्टवेयर की, तो सॉफ्टवेयर में अपडेट पुश कर रहे हैं जिससे वो फालतू की एप्लीकेशन जो कि आपको फ़ोन पर देखने को मिलती है वो रिमूव हो जाएंगी। अदरवाइज आप उन एप्लीकेशन को खुद भी रिमूव कर सकते हैं जैसे कि मैंने किया है। और इस फोन को जीतने के लिए, गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।